जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हम अपने फेसबुक की लैंग्वेज को हिंदी से इंग्लिश या फिर इंग्लिश से हिंदी में कैसे कर सकते हैं। बहुत ही आसान है। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर तीन लाइंस पर क्लिक करना है। ये तीन लाइंस आपको ऊपर या नीचे कहीं पर भी दिख सकती हैं, तो आपको इसी तीन लाइंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे, अभी यहाँ पर ये आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अभी आप थोड़ा यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको इस तरह से ऑप्शंस दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का, ये वाला ऑप्शन मिलेगा। इसको आपको ढूंढना है और इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर फिर से आपको ऑप्शन मिलेगा सेटिंग वाला, आपको इसी सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। हम सेटिंग पर क्लिक करेंगे, फिर हमें कई सारे ऑप्शंस यहाँ पर दिखाई देंगे। यहाँ पर आप नीचे की तरफ देखेंगे अपने फ़ोन में तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है लैंग्वेज एंड रिलीजन। अगर आप इसी को स्क्रॉल करते हैं ऐसे तो यहाँ पर आपको दिखेगा लैंग्वेज एंड रीजन, ये देखेंगे। इसी लैंग्वेज वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे। आपको भाषा चेंज करनी है, इस पर क्लिक करेंगे तो कई सारे ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है account and, and app language, फिर सीधा इंग्लिश यहाँ पर लिखा हुआ है, फिर language you like and post translate into English लिखा हुआ है। यानी कि ये दोनों जगह इंग्लिश है, इसका मतलब कि हमें सारी चीज़ें इंग्लिश में दिखाई देंगी। जो कि लिखा रहता है 11 लाइक्स, 12 कमेंट्स, 1 शेयर्स, तो ऐसा इंग्लिश में लिखा रहेगा। अगर हमें हमारे फेसबुक को हिंदी में यूज करना है, यानी कि जो भी पोस्ट हमको दिखाई दें, जो भी लाइक कमेंट के नंबर्स दिखाई दें, सभी मेरे हिंदी में आ जाएं, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले इसको हिंदी कर लेंगे, अकाउंट एंड ऐप लैंग्वेज को। इस पर हम क्लिक करेंगे और इस पर हम हिंदी में क्लिक करेंगे, फिर नीचे सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अभी हमारी कुछ भाषाएं हिंदी में हो गई हैं, लेकिन अगर आप सोचेंगे 100% ये हिंदी में हो गया है तो 100% नहीं हुआ है। 100% हिंदी में करने के लिए यहाँ पर दोस्तों, दोस्तों और पेज की पोस्ट यहाँ पर अंग्रेजी लिखा हुआ है, आपको इसको भी हिंदी में करना होगा। हम जब इसको हिंदी में कर देंगे तो हमारा ये, ये वाला जो चीज़ें हैं ये भी हमारी हिंदी में हो जाएंगी। जैसे एक मिनट, हमने इसे अंग्रेजी पर क्लिक किया। अभी यहाँ पर ढूंढना पड़ेगा आपको कि हिंदी भाषा कहाँ है। थोड़ा सा ढूंढेंगे, जैसे इंग्लिश वाला ऑप्शन मिल गया, यहीं कहीं पर हमें हिंदी वाला ऑप्शन भी मिलेगा। यहाँ पर देखेंगे तो बहुत सारे नीचे हैं, जब इंग्लिश वाला ख़त्म हो जाएगा तो ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर हमें हिंदी वाला ऑप्शन मिल रहा है, हमने हिंदी पर क्लिक कर दिया। अब देखेंगे हमने यहाँ पर भी हिंदी सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर भी हिंदी सेलेक्ट कर लिया। इसका मतलब हमारा पूरा फेसबुक अब हिंदी में हो गया है। अगर हमारा फेसबुक हिंदी में था, हमें इंग्लिश में करना था, तो पहले हम ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इस पर इंग्लिश पर क्लिक करके सेव करेंगे तो हमारा लगभग 90% जो चीज़ें हैं हमारी इंग्लिश में हो गई हैं। लेकिन 100% चीज़ें इंग्लिश में करने के लिए हमें इसको भी इंग्लिश करना होगा। हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखेंगे इंग्लिश वाला ऑप्शन कहाँ है और इंग्लिश पर क्लिक करके यहाँ पर इंग्लिश है, इंग्लिश पर क्लिक करके हम सेव कर देंगे।